अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम टाइप्स ऑफ स्टोरीज़ की, इमेजिनरी स्टोरीज़ की अगली टाइप पढ़ने जा रहे हैं जिसको हम कहते हैं Fables, और ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है इसको हम देखेंगे। सो, आप सब लोगों ने Fables पढ़ी हुई है। जहाँ तक मैं स्टडी कर सकी हूँ मुझे ये समझ आई है कि मोस्टली जो हमारे पास Fables आई हैं वो बुनियादी तौर पे हमारी वेस्टर्न वर्ल्ड से आई हैं, जिन्हें हम बहुत अरसे से ट्रांसलेट कर रहे हैं। Fables आपने नज़मों में भी पढ़ी हुई हैं और Fables आपने शॉर्ट स्टोरीज़ में भी पढ़ी हुई हैं। आपके सामने एक फैबल का मैं रेफरेंस दे रही हूँ जिसका नाम है प्यासा कौवा। तो जब आप सोचते हैं कि प्यासा कौवा क्या कहानी थी, तो एक शॉर्ट स्टोरी है जिसमें कौवे को प्यास लगती है और वो एक मटके के पास आता है और देखता है कि उसके नीचे पानी है और वो पानी नहीं पी सकता मटके के अंदर इतना झुक के। तो उसको एक स्ट्रैटेजी सूझती है और वो स्ट्रैटेजी ये होती है कि वो छोटे छोटे कंकर उठा के लाता है और वो मटके में डालता जाता है, यहाँ तक कि पानी ऊपर आ जाता है और कौवा जो है वो पानी पी लेता है। अब इस छोटी सी कहानी को पढ़ने के बाद आ, आपको क्या समझ आती है कि कहानी आपको क्या बताती है? ये छोटी सी कहानी ये बताती है कि आपको हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। आपने जिस मकसद के लिए काम शुरू किया है उसमें जो तकलीफ़ें आती हैं उसमें आपको अकल से सोचना चाहिए और आपको रास्ता मुश्किलों को देख के छोड़ के नहीं भागना चाहिए। अगर आप कोशिश करते रहें और आप स्ट्रैटेजीज डिवाइस आउट करते रहें तो आप अपने मकसद तक पहुंच जाएंगे, जैसे कि पहुंच गया था प्यासा कौवा। और ये हम सब ने पढ़ी है और ऐसी बहुत सी कहानियाँ हमने नज़मों में भी पढ़ी हैं और हमने प्रोज़ में भी पढ़ी हैं। एक बहुत ही कॉमन कहानी जो बहुत छोटे बचपन से हम जब बच्चे होते थे तब से पढ़ रहे हैं, उसका नाम है कछुआ और खरगोश। और हमें बहुत ही अच्छी तरह पता है कि कछुआ और खरगोश की at the end of the day क्या हमारी मोरल रीजनिंग है। मोरल रीजनिंग ये है कि आप अगर सुस्त हो जाते हैं और अपने ऊपर गरूर करते हैं और काम नहीं करते तो जो बंदा स्लो चलता रहता है कंसिस्टेंसी से वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाता है, और जो बंदा समझता है कि I am fast और वो काम नहीं करता वो नहीं पहुंच पाता। सो, अब इन दोनों कहानियों को सामने रखते हुए अब हम देखते हैं Fables क्या हैं। तो Fables जो हैं बुनियादी तौर पे एक मेटाफोरिकल नरेशन है आ, और इसके अंदर हमेशा कोई मोरल ज़रूर मौजूद होता है, मोरल रीजनिंग मौजूद होती है, कोई अखलाकी बात हमें ज़रूर इसमें बतानी होती है। सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक Fables का ये है कि इसके अंदर जितने भी करेक्टर होते हैं मोस्ट ऑफ the time वो एनिमल्स ही होते हैं जो कि आपको मुख्तलिफ एक्शन या सिनेरियो और प्रॉब्लम में नज़र आते हैं और फिर आ, उसके ऊपर इसका कंक्लूजन होता है, जो ह्यूमंस की तरह इंसानों की तरह एक्ट अपॉन कर रहे होते हैं। Fables आपको नज़मों में भी मिल सकते हैं, Fables आपको प्रोज के अंदर भी मिल सकते हैं। इसके अंदर डेफिनेटली कोई ना कोई मोरल रीजनिंग मौजूद होती है और इसके अंदर आप ये देख सकते हैं कि इंसान उसी सिनेरियो को देख रहे होते हैं, जो एनिमल्स कर रहे होते हैं, पर वो सारे सिनेरियो इंसान पे बहुत आसानी से लागू हो जाते हैं, इसलिए हम उसके साथ बहुत ईजीली कनेक्ट कर सकते हैं। सो, हमेशा इस कहानी का कोई ना कोई फिनाले होता है, इसने ज़रूर ख़त्म होना होता है एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन में। तो एक वेल डिफाइंड जो स्ट्रक्चर है Fables का, उसके अंदर तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हमारे सामने मौजूद हैं। जैसे कि बिगिनिंग, बिगिनिंग के अंदर हम एक्चुअली करेक्टर्स जो हैं उनको इंट्रोड्यूस करते हैं और डिफ़ाइन करते हैं कि वो क्या हैं, वो क्या कर रहे हैं। कॉम्प्लिकेशन को डिफ़ाइन करते हैं कि प्लॉट क्या है, असल में सीन क्या जा रहा है और आपका जो ऑथर है आपको किस तरफ क्रिटिकल थिंकिंग लेके जाना चाहता है, और उसके आउटकम की तरफ कि वो कैसे रिजॉल्व होगा, क्या उसका एंड अच्छा होगा या बुरा होगा। सो वो एक मोरल की तरफ लेके जाता है। Fable के कैरेक्टरिस्टिक में एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है एस्केलेशन ऑफ द Fables. इसका मतलब ये है इसके अंदर कोई फॉर्मेट रिक्वायर्ड नहीं होता, ये शॉर्ट स्टोरी होती है, इसको किसी भी तरीके से लिखा जा सकता है। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके अंदर हमेशा एक क्रिटिकल मोमेंट मौजूद होता है जिसके अंदर मोरल मैसेज हर हाल में मौजूद होता है और वो किसी ना किसी आपको या प्रोज या आपको पोएम के फॉर्म में दिया जाता है। Fables के अंदर हमेशा जो नरेटर होता है वो ऑफ फिगर होता है। ऑफ फिगर का मतलब ये होता है कि जब आप कहानी पढ़ रहे होते हैं तो नरेटर ऐसा होता है जिसे वो ऑब्जर्व कर रहा है, वो आपको वाकया बयान कर रहा है, वो खुद अमूमन उस कहानी का हिस्सा नहीं होता। सो, uh, जिसको हम यहाँ प्रोटोगोनिस्ट एक्सपीरियंस कह रहे हैं, यानी जो मेन कैरेक्टर जो कि उसके अंदर Fable के अंदर मेन कैरेक्टर है, मेन हीरो है या मेन मकसद जो पूरा कर रहा है, वो अमूमन खुद ऑथर या राइटर या नरेटर नहीं होता। सो, अगर हमें कोई ऐसी Fables मिलती हैं जिसके अंदर राइटर मौजूद होता है तो वो एक्चुअली ऑफ फिगर के फॉर्म पे होता है, वो डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होता। तो ये वो कुछ कैरेक्टरिस्टिक हैं जो Fables की होती हैं और जो कि हम सबने पढ़ी हैं। They are very important good stories जो कि हम बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं।